नमस्कार, आप देख रहे हैं भाषा के साथ खरी-खरी। यह एक नया कार्यक्रम है। आज हम बात करेंगे औरतों की। जी हाँ, औरतें जो इस समय बहुत परेशानी का सबब बनी हुई हैं सत्ता के लिए और सत्ता के साथ जो जुड़ी संस्थाएं हैं उनके लिए। आपने सुना होगा शायद वह गीत, औरतें उठी नहीं तो जुल्म बढ़ता जाएगा। इन दिनों अलग-अलग भाषाओं में, अलग-अलग शहरों में इसे गाया जा रहा है और शायद यही वजह है कि जो औरतों की आज़ादी के दुश्मन हैं वह पूरी तरह से मुस्तैद हो गए हैं। औरतों को पीछे ढकेलने की साजिशें बहुत तेज़ हो गई हैं। अलग-अलग मोर्चों से, अलग-अलग चेहरों के साथ औरतों की आज़ादी पर हमला हो रहा है। ऐसे में यह समझना बहुत ज़रूरी है कि ये जो महिला विरोधी बयान हमारे सामने आ रहे हैं, ये बस ऐसे ही नहीं आ रहे, या यूँ नहीं है कि बस बेखुदी में यूँ ही किसी ने चलते-चलते ये बयान दे दिए हों। यह बहुत सोची समझी रणनीति के साथ महिलाओं पर, महिलाओं की आज़ादी पर, नई लड़कियाँ जो सड़क पर आ रही हैं, जो पढ़ना चाह रही हैं, उनके ऊपर बहुत ही सोचे समझे ढंग से, सुनियोजित ढंग से एक विचारधारा के तहत हमला हो रहा है। ये जो हमले हैं, ये ऐसा नहीं कि बिल्कुल एक ही ढंग से एक ही लाइन में फायरिंग हो रही है और हमें सामने सामने दिखाई दे रहा है कि बंदूक कौन चला रहे हैं। बहुत ही ज़रा ज़रा से उदाहरण हमारे सामने आ रहे हैं। कुछ पर तो चर्चा हो रहा है और कुछ तो बिना चर्चा के ही गायब होते जा रहे हैं। ऐसे ही एक मामला हमारे सामने आया गुजरात में सूरत से। सूरत में नगर निगम का जो एक अस्पताल है, वहाँ तकरीबन 100 महिला क्लर्कों को अपने कपड़े उतारने पड़े। लंबे समय तक 10-10 के समूह में बिना कपड़ों के रहना पड़ा, मजबूर किया गया। वे वहाँ एक एग्ज़ाम देने आई थीं, उनका फिटनेस टेस्ट होना था और इस फिटनेस टेस्ट में वहाँ पर जो किया गया वह इतना शर्मनाक और आपत्तिजनक था कि उस पर कायदे से तो बहुत हंगामा होना चाहिए था, लेकिन उतना हंगामा कहीं नहीं हुआ। वहाँ पर इन महिलाओं के साथ टू फिंगर टेस्ट किया गया। यह टू फिंगर टेस्ट, पता नहीं आप तक इसके बारे में कुछ बात पहुँची है कि नहीं, लेकिन यहाँ पर हम आपको बताना चाहेंगे कि ये वही कुख्यात टू फिंगर टेस्ट है जो बहुत बार जो बलात्कार पीड़ित महिला या लड़की रही है उसकी वर्जिनिटी की जाँच करने के लिए कराया जाता रहा है। और इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से लेके तमाम जो हाई कोर्ट्स हैं वह जजमेंट दे चुके हैं कि यह टू फिंगर टेस्ट नहीं कराया जाना चाहिए क्योंकि यह घनघोर रूप से आपत्तिजनक है और यहाँ पर जो औरत या लड़की है उसकी वर्जिनिटी को ही टेस्ट करने की सारी कोशिश होती है। लेकिन हम पाते हैं, कम से कम सूरत का मामला तो यह बताता है कि यह टू फिंगर टेस्ट सरकार की छत्रछाया में किस तरह से लड़कियों और महिलाओं के ऊपर कराया जा रहा है। ये जो टू फिंगर टेस्ट कराया गया सूरत में, इससे एक बात साफ होती है कि लड़कियों की वर्जिनिटी के बारे में बात हो, लड़कियां कितनी प्योर और सिक्योर हैं इसकी जांच की बात हो, इसे लेकर पूरी की पूरी एक विचारधारा है जो तमाम सरकारी महकमों पर हावी है। और आप देखिए कि जब यहाँ पे लड़कियों ने आपत्ति की, जो एक टेस्ट देने के लिए आई हुई थी, यहाँ पर सौ से अधिक के करीब महिलाएं थीं जिनकी फिटनेस टेस्ट के नाम पर तमाम और तरह के भी ऑब्जेक्शनेबल, भीषण रूप से आपत्तिजनक सवाल उनसे पूछे गए जो उनकी प्राइवेट लाइफ से ताल्लुक रखते थे। उसके बाद भी वहां पर किसी भी बड़े अधिकारी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई, सिर्फ कहने को जांच बैठा दी गई। यानी कि पूरा का पूरा महकमा मान के चल रहा था कि जो कुछ भी इन महिलाओं के साथ किया गया, जो नौकरी के लिए आई थी, प्रमोशन के लिए आई थी, वह चलता रहता अगर ये लड़कियां या ये महिलाएं ऑब्जेक्ट नहीं करती। आखिर ये क्या विचारधारा है जो वर्जिनिटी की जांच के लिए इस तरह के आपत्तिजनक, गैर कानूनी, गैर संवैधानिक टेस्ट को खुलेआम कराने की हिम्मत रखती है, और हिम्मत इतनी कि खबरें बाहर आने के बावजूद किसी के खिलाफ कोई बड़ा अधिकारी, किसी की छुट्टी नहीं होती, किसी की गिरफ्तारी नहीं होती। यहाँ एक जरा जरा से भाषण पर, एक स्लोगन पे लोगों की गिरफ्तारी हो जाती है, और इतनी महिलाओं के साथ इतनी प्रताड़ना करने वाला जो पूरा इंस्टीट्यूट और सिस्टम है, वहां किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती। इसी तरह का मामला गुजरात में भुज में सामने आया था। आपको याद होगा वहां श्री सहजानंद गर्ल्स इंस्टीट्यूट की लड़कियों ने यह आपत्ति की कि वहां का जो पूरा मैनेजमेंट है उसने किस तरह से उन पर दबाव बनाकर यह जांच करने की कोशिश की कि कितनी लड़कियां पीरियड्स या माहवारी से गुजर रही हैं, और इसके लिए उनके अंडरगारमेंट्स उतारे गए, उसकी जांच की गई। और ये सारा का सारा खेल सिर्फ इसलिए हुआ क्योंकि ये जो संस्थान है, जो एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन चला रहा है, वह यह मानता है और वहां पर यह नियम है कि पीरियड्स के दौरान लड़कियां किचन में नहीं जा सकती, बाकी और जो लोग बच्चियां वहां पढ़ती हैं या महिलाएं या लड़कियां पढ़ती हैं उन्हें छू नहीं सकती। क्यों? क्योंकि वो इम्प्योर हो जाती हैं, क्योंकि उन दिनों वो अपवित्र हो जाती हैं। वे ना किचन में जा सकती हैं, ना मंदिर के आसपास जा सकती हैं। और इस इंस्टीट्यूट की जो वार्डन है उनका कहना था कि उन्हें ये शिकायत मिली थी कि बहुत सी लड़कियां इस तरह की बागी हो गई हैं कि वो पीरियड्स के दौरान जिस तरह से उन्हें रहना चाहिए उस तरह से नहीं रह रही और पूरे के पूरे वातावरण को दूषित कर रही हैं। यहाँ मैं आपसे सीधे सीधे ये कहना चाहती हूँ कि पीरियड्स को लेकर जो टैबू या जो मिथ बना हुआ है वो कितना बर्बर हो सकता है, इसकी पराकाष्ठा इस इंस्टीट्यूट के साथ ये जो घटना हुई बच्चियों के साथ उससे पता चलता है। लेकिन हमने सबरीमला से लेकर यहाँ तक अभी तक देखा है कि पीरियड्स को लेकर पूरा का पूरा जो पॉलिटिकल क्लास है वह मान के चलता है कि पीरियड्स में महिलाओं या लड़कियों को बिल्कुल अलग रखा जाना चाहिए और यह उनके और समाज के हित के लिए है। बहुत से घरों में आज भी मैं, मैंने ऐसे घर अपने आसपास देखे हैं, अपनी रिलेटिव्स के यहाँ देखा है, जहाँ अभी भी लड़कियों को, महिलाओं को पीरियड्स के दौरान कुर्सियों पे नहीं बैठने को मिलता है। वे अलग से दरी लगा के नीचे बैठती हैं, किचन में नहीं जा सकती, तमाम और तरह के रिस्ट्रिक्शंस उनके ऊपर होते हैं। लड़कियां इसे तोड़ भी रही हैं, लेकिन एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट सीधे-सीधे इस तरह की अनटचेबिलिटी प्रैक्टिस करे, इस तरह का डिस्क्रिमिनेशन प्रैक्टिस करे, जबकि हमारे संविधान में इस तरह के तमाम जो मिथ हैं, तमाम जो गलत धारणाएं हैं, इनको तोड़ने की बात है, साइंटिफिक टेम्परामेंट को आगे बढ़ाने की बात है, लेकिन इसके खिलाफ एक इंस्टीट्यूट जो गुजरात में है, भुज में है, वह लगातार कर रहा है। इसका मतलब कि उसे पॉलिटिकल पेट्रोनेज मिला हुआ है। यहाँ हम आपको बताना चाहेंगे कि ये जो इंस्टीट्यूट चल रहा है, इसको चलाने वाला स्वामी नारायण ट्रस्ट है। और आपने तो देखा ही होगा वह बयान, स्वामी नारायण भुज मंदिर के जो प्रमुख हैं, किस तरह से उन्होंने यह बयान दिया कि जो पीरियड्स के दौरान महिलाएं खाना बनाती हैं वो अगले जन्म में कुतिया हो जाती हैं, बिच हो जाती हैं। जो आदमी वो खाना खाते हैं उनके अगले जन्म में वह बैल हो जाते हैं। इस तरह के तमाम आपत्तिजनक बयान देने वाले लोग बहुत आज़ाद घूम रहे हैं, क्योंकि महिलाओं के खिलाफ इस तरह का आपत्तिजनक बयान देना किसी को कोई परेशान नहीं करता, कहीं से भी कोई कॉल लेने को तैयार नहीं होता। लेकिन आप देखिए कि इस तरह के बयान आने के बाद दिल्ली में पीरियड्स महाभोज आयोजित करने का फैसला किया सच्ची सहेली संस्था की डॉक्टर सुरभि ने, और उन्होंने बताया उनका प्रयास छोटा ही सही लेकिन एक बहुत माकूल जवाब है इस तरह के बेहुदा बयान और महिलाओं को पीछे ढकेलने वाली सोच का, जहां पर सुरभि ने सीधे-सीधे कहा कि पहले उन्होंने सोचा कि इस तरह के बयान को तवज्जो देने की जरूरत नहीं है, लेकिन जब उन्हें पता चला कि इस तरह के ट्रस्ट एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स चला रहे हैं, लड़कियों को इतनी बड़ी यातना से गुजार रहे हैं, तब उन्हें लगा कि पीरियड्स महाभोज आयोजित करना जरूरी है, जहां पीरियड्स के दौरान जो औरतें हैं वे आके खाना बनाएंगी और बाकी लोग खाना खाएंगे। ये जो प्रयास है यह निश्चित तौर पे समाज को पीछे ले जाने वाली जो कोशिशें हैं उसका माकूल जवाब ढूंढने वाला जवाब है। ये सारे विचार या इससे मिलते जुलते विचार, इससे मिलते जुलते विचार जब हम कहते हैं तो वो विचार जो बलात्कार का दोषी खुद लड़कियों को बताते हैं, जो ये बताते हैं कि गार्गी कॉलेज, जो दिल्ली का गार्गी कॉलेज है, जहाँ पे लड़कियाँ एक उत्सव मना रही थीं, वहाँ पे जो उपद्रवी, दंगाई, बलात्कारी भीड़ घुसी थी, उसके समर्थन में जो लोग खड़े हुए हैं, जो बताते हैं कि लड़कियों को इस तरह के कपड़े नहीं पहनने चाहिए, रात में इस तरह के प्रोग्राम्स में नहीं जाना चाहिए, ये सारे लोग जो लड़कियों पर या महिलाओं पे अत्याचार का दोषी खुद उन महिलाओं को और लड़कियों को ही बताते हैं, ये सारे लोग एक अलग ढंग का भारत चाहते हैं, एक अलग ढंग का समाज चाहते हैं। ये जो चाहते हैं वह समाज ऐसा चाहते हैं जो manusmiriti पर आधारित हो। जी हाँ, manusmiriti, जिसे अब कुछ जगहों पर पढ़ाने और पढ़ने की तैयारी भी हो रही है। वही manusmiriti जिसे बाबा साहब भीमराव amedkar ने जलाया था और कहा था कि जब तक ये रहेगी तब तक ना जाति से मुक्ति मिल सकती है, ना पितृसत्ता से मुक्ति मिल सकती है। और ये जो manusmiriti वाली सोच है, इसका जो पूरा का पूरा स्रोत आज हमें दिखाई देता है, वह दिखाई देता है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की सोच में, जिसे बहुत ज़्यादा मुखर होके इन दिनों राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस के प्रमुख mohan bhagwat बोलते हैं। हाल ही में उन्होंने बयान दिया तलाक पर, आप सबने सुना होगा। हमारे संगी साथी, पत्रकार मित्र, पढ़े लिखे तबके के लोग बहुत ज़्यादा इसका समर्थन कर रहे हैं। उन्होंने कहा mohan bhagwat ने कि तलाक इसलिए ज़्यादा आजकल हो रहा है या उन सेक्शन में ज़्यादा हो रहा है जहाँ पे लोग पढ़े लिखे हैं या संभ्रांत हैं। सोचने की बात है कि आखिर mohan bhagwat या आरएसएस या ये जो दक्षिणपंथी सोच है, इसे पढ़े लिखे तबके से या जो एलीट तबका है उससे इतनी दिक्कत क्यों है? क्यों वो लगातार निशाने पे लेना चाहते हैं उन लोगों को जो पढ़ने लिखने से ताल्लुक़ रखते हैं या जिनके पास ज्ञान या इंडिपेंडेंस है? वे उन औरतों पर क्यों निशाना बनाना चाहते हैं जो अपने कदमों पर खड़ी हैं या अपने रास्ते खुद तलाशती हैं? इसका बहुत सीधा सा उदाहरण mohan bhagwat के इस भाषण में दिखाई देता है। वे बताते हैं कि हम तो औरतों को बहुत सम्मान देते रहे हैं, 2000 साल तक हमने औरतों को एक ढंग से रखा है, लेकिन अब उस तरह से लोग नहीं रह रहे हैं। परिवार का ढांचा संकट में है। mohan bhagwat ने इससे पहले भी एक बयान दिया था कि किस तरह से औरतों को प्रमुख रूप से अपने बच्चे और पति का ध्यान रखना चाहिए और यही उनकी बुनियादी जिम्मेवारी होनी चाहिए। यहाँ हमें और आपको बहुत सोचना ज़रूरी है। हमें सोचना यह ज़रूरी है कि तलाक के नाम पर जिस तरह की अशिक्षा या जिस तरह से एक दबी हुई औरत या उत्पीड़न और प्रताड़ना पर टिका हुआ परिवार बचाना चाहते हैं mohan bhagwat, क्या हम और आप उस तरह का परिवार चाहते हैं? शायद नहीं। इसीलिए यह टकराहट दिनों दिन बढ़ती जा रही है। आप पाएंगे कि जब बड़े संख्या में लड़कियाँ और महिलाएँ सड़कों पर उतरी हुई हैं, अपने पॉलिटिकल राइट्स के लिए उतरी हुई हैं, अपने हक के लिए उतरी हुई हैं, कॉन्स्टिट्यूशन की बात करने के लिए उतरी हुई हैं। ठीक उसी समय औरतों पर इस तरह का हमला राइट विंग की तरफ से अलग अलग ढंग से, कभी पीरियड्स के नाम पे, कभी तलाक के नाम पर, कभी बलात्कार के नाम पर, अलग अलग ढंग से हमारे ऊपर हो रहा है। यह हमें समझना बहुत ज़रूरी है और समझाना बहुत ज़रूरी है। बात को बिल्कुल साफ साफ ढंग से कहना ज़रूरी है। खरे खरे स्वर में यह जो दक्षिणपंथी महिला विरोधी सोच है, इसको बेनकाब करना ज़रूरी है। शुक्रिया।